हेलो एवरिवर्ण वेलकम बेक टुमारफास किचन आज हम बनाने जा रही है सोया चंग्स की सबजी जिसे आप आलू सोया की करी भी कह सकते हो सोया चंग्स बहुत ही प्रोटीशने सबजी है और अगर आप इस रेसिपी को फॉलो करके सोया चंग्स की सबजी बनाओगे तो आ है यह सोया चंग्स अब मैं सोया चंग्स में थोड़ा सा पानी एड़ करके इसे पांच मिनिट तक सोक करके रखोंगी सोया चंग्स को अटलीस पांच मिनिट चाहिए रहता है ताकि सोया चंग्स अपने अंदर पानी को सोक करके अपने साइज में थोड़ा इंक्रीज हो ज करता है अब पांच मीड़ बाद आप देख सकते हो हमारे सोया चंक्स ने हाफ वाटर सोक कर लिया है और अपने साइज में भी इंक्रेज हो चुके है अब हम सोया चंक्स में से सारा वाटर निकाल लेंगे हम सोया चंक्स का पानी निकालने के अबाद इसे अच्छे से फ्राइ कर लेंगे अब आप देख सकते हो हमने सारे सोया चंक्स का पानी निकाल लिया है अब मैं आपको बाकी सारे इंग्रीडियन्स बता देती हूँ हमें चाहिए टमाटर, हरी मिल्च, अदरक, लहसोन, तेज पत्ता, सूखी लाल मिल्च, प्याज और एक पीस्पून जीरा अब हम मिक्सर में डाल देंगे प्याज, लहसोन, अदरक, तीन से चार हरी मिल्च, और इन सब चीजों का अच्छे से एक ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे अब आप देख सकते हो, हमने एक फाइन पेस्ट तयार कर लिया है अब हम मिक्सर ग्राइंडर में टमैटो दाल कर एक टमैटो प्यूरी बना लेंगे अब आप देख सकते हो, हमने बहुत ही फाइन एक प्यादा सा टमैटो प्यूरी तयार कर लिया है अब हमें चाहिए एक boiled potato मैंने आलू को already उबाल कर रख दिया है अब मैं एक pan में दालूँगी 150 grams oil और उसमें soya chunks दाल कर अच्छे से fry कर लोगी soya chunks को fry करते टेम पे हमें थोड़ा ज़ादा oil यूज़ करना होता है और हमें तब तक fry करना है जब तक soya chunks में एक अच्छा सा brown color ना आ जाए अब आप देख सकते हो soya chunks में एक अच्छा brown color आ चुका है that means हमारा soya chunks अच्छा से fry हो चुका है तो अब मैं इसे एक plate में निकाल लोगी आप देख सकते हो हमारे soya chunks में बहुत ही प्यारा brown color आ चुका है fry करने से अब मैं एक पैन में डालूँगी 100 gram तेल अब मैं तेल को हलका सा गरम होने दूँगी अब तेल हलका सा गरम हो चुका है तो मैं एक एक करके सारे आलू दाल दूँगी fry करने के लिए मैंने आलू को already boil करके रखा है आलू को हमने already boil कर लिया है इसलिए आपको जादा अच्छे से fry करने की ज़रूरत नहीं है आप lightly fry कर सकते हो 50% already आलू कुक हो चुका है अब आप देख सकते हो आलू में हलका गोल्डन ड्रॉंग कलर आ चुका है देट मींस हमारा आलू अच्छे से fry हो चुका है अब बस हम यह आलू को भी एक प्लेट में निकाल लेंगे आप देख सकते हो आलू को जादा फ्राय करने की ज़रूरत नहीं है बस एक हलका गोल्डन ड्रॉंग कलर आना चाहिए अब हम उसी तेल में डालेंगे एक टीस्पून जीरा तीन सूखी लाल मिर्च और दो तेज पत्ता अब इन सब चीजों को अच्छे से फ्राय करने से पहले हम इसमें डालेंगे हमारा प्यास का बनाए हुआ पेस्ट अब में सुखी लाल मिर्च प्यास के पेस्ट और एक टीस्पून जीरा को अच्छे से भून लूँगी इस मसाले को हमें पांच से दस मिनिट के लिए अच्छे से भून लेना है अब आप देख सकते हो हमारा मसाला ओल्मोस्ट अच्छे से भून कर तयार हो चुका है तो हम इसमें डाल लेंगे हमारे मसाले सबसे पहले हम डालेंगे एक टीस्पून हल्डी पाउडर एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून धनिया पाउडर एक टीस्पून जीरा पाउडर अब सारे स्पाइसेस को भूने हुए मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब स्पाइसेस को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे हमारा टमेटो प्यूरी अब हमें टमेटो प्यूरी को जादा नहीं दो से तीन मिनिट ही पकाना है अब दो से तीन मिनिट बाद आप देख सकते हो टमेटो प्यूरी अच्छे से पक कर तैयार हो चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वादनिसर अब बस हमें मसाले को ढख कर दो से तीन मिनिट तक पकाना है अब तीन मिनिट बाद आप देख सकते हो हमारा मसाला अच्छे से भून कर तैयार हो चुका है मसाले में साइड में तेल भी आ चुका है तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारा फ्राइ किया हूँ आलू फिर हम इसमें डालेंगे हमारे फ्राय किये हुए सोया चंक्स अब हमें हमारी सबजी को अच्छे से मिक्स कर लेना है अब हमारी सबजी को पकाने के वक्त हम इसमें डालेंगे रोस्टेट कस्तूरी में अब हम हमारी सबजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम हमारी सबजी में डालेंगे एक ग्लास पान अब सबजी में पानी डालने के बाद हम इसे पांच मिनिट तक अच्छे से ढपकर पकने देंगे अब पांच मिनिट बाद में एक बार खूल कर देख लिएगी कि हमारी सबजी तयार है या नहीं हमारी सबजी अल्मोस्ट तयार है बस इसे दो और मिनिट लगेंगे बनने के लिए अब दो से तीन मिनिट बाद आप देख सकते हो हमारी सबजी बन कर तयार हो चुकी है हमारे आलो भी सॉफ्ट हो चुके है आप देख सकते हो आलो बहुत इजीली ब्रेक हो रहे है देट मिन्स आलो सॉफ्ट हो चुके है अब बस लास्टली मैं इसमें डाल रहे हू गुलाब जल जोकी ऑप्शनल है एंड फाइनली हमारी सोया चंक्स की सबजी बन कर तयार हो चुकी है तो चलिए इसे सर्फ करते है एंड हमारी सोया चंक्स की सबजी बन कर तयार हो चुकी है इसे मैंने हरा धनिया के साथ थोड़ा सगार निश्क किया है अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राय करें अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है थेन दो लाइक, शेर, कॉमेंट और सब्सक्राइब और दोंट फोगेट टो इट बेल आइकन तो नेवर निस अनी अपडेट थेंक्स पो वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो झाल